हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका इस IMPORT EXPORT यूट्यूब चैनल में। इस यूट्यूब चैनल में हम आपको IMPORT EXPORT से जुड़ी सारी जानकारी देते हैं। जैसा कि मैंने आपको पिछले वीडियोस में बताया था कि IMPORT EXPORT स्टार्ट करने के लिए आपको किन किन लाइसेंस की ज़रूरत होती है, तो आज हम वही बात करेंगे कि किस तरीके से हम IEC code apply कर सकते हैं। जी हाँ, हम आपको अपनी लैपटॉप स्क्रीन पे ले जाएंगे और आपको खुद से दिखाएंगे कि आप किस तरीके से IEC code apply कर सकते हैं। तो दोस्तों, ज़्यादा टाइम नहीं लेते हैं आपका, चलते हैं लैपटॉप स्क्रीन पे। उससे पहले आपको इस यूट्यूब चैनल को सब्सक्राइब करना होगा और लाइक बटन पे क्लिक करना होगा ताकि आने वाली वीडियोस आपको मिलते रहें। Thank you.
तो दोस्तों सबसे पहले आपको करना क्या है कि गूगल क्रोम पर जाके ये D G F T dot G O V dot in की वेबसाइट पर जाना है। फिर एक ऐसा पेज खुलेगा। पेज के बाद फिर आपको सर्विस में जाना है, सर्विस में IEC में जाना है और ONLINE IEC APPLICATION पे क्लिक कर देना है। फिर यहाँ पर आप अपना पैन कार्ड नंबर डाल दीजिए। पैन कार्ड नंबर डाल करके सर्च कर दीजिए। फिर ये पेज खुल जाएगा। इसमें आपको अपना नाम डालना है, डेट ऑफ बर्थ डालना है, जो कि आपका पैन कार्ड पर दिया हुआ है वही भर दीजिए। और यहाँ पर कैप्चा ये फिल कर दीजिए, जो मैं ये फिल कर रहा हूँ। इस तरीके से आप कैप्चा फिल कर दीजिए। दोस्तों ये मैंने कैप्चा फिल कर दिया और सर्च कर दीजिए। फिर उसके बाद ये पेज खुल के आएगा, नेक्स्ट दबा दीजिए। फिर ऐसा खुल करके आ जाएगा आपके सामने। इसमें आपको यहाँ पे जो कैप्चा है, जैसे ये जो कैप्चा दिख रहा है, B space eight space B space C space Z. दोस्तों स्पेस है, जब आप इस पर क्लिक कर देंगे then उसके बाद आपको मोबाइल पर और ईमेल पर एक ओटीपी आ जाएगा। जो भी आपने मोबाइल नंबर अभी रजिस्टर्ड किया है और जो भी ईमेल आईडी आपने दी है उस पर एक ओटीपी आ जाएगा। और दोस्तों मैं आपको ये बनाना चाहूँगा कि जो भी ओटीपी वगैरह आएगा ये सीरियल नंबर के हिसाब से ही आएगा। ये सारी डिटेल भरने के बाद आप इस पेज पे आ जाएंगे। यहाँ देखिए इंस्ट्रक्शन दिया हुआ है एप्लीकेशन के लिए, न्यू एप्लीकेशन के लिए क्या क्या चीज़ों की आपको ज़रूरत पड़ने वाली है, ये सारी चीज़ें प्रोसेस दिया है। फर्स्ट पेज पे चलते हैं हम। फर्स्ट पेज पे आने के बाद आपको ये एंटिटी नेम देख रहा है, यहाँ पर आप अपना नाम भर दीजिए। फिर आप उसके नीचे एड्रेस दिया हुआ है आपका, जो भी आईडी कार्ड पे हो वो एड्रेस भर दीजिए। अगर सेकंड एड्रेस नहीं है तो कोई बात नहीं। फिर आप सिटी भर दीजिए, फिर स्टेट भर दीजिए, इसमें डिस्ट्रिक्ट भर दीजिए, उसके बाद पिन कोड भर दीजिए, उसके बाद आपका जो भी मोबाइल नंबर है वो डाल दीजिए। फिर आपका नेम जो भी जीमेल आईडी है वो भर दीजिए। फिर पैन नंबर डाल दीजिए इसमें। फिर पैन कार्ड पर जो नाम लिखा हुआ है वो भर दीजिए।
फिर आपको इसमें डेट ऑफ बर्थ भरनी है जो पैन कार्ड में दी हुई है। फिर ये हम आते हैं नेम ऑफ कंपनी पे। इस पे आप देख रहे हैं, ये इस पे आप जब क्लिक करेंगे तो इसमें आपको वो सारी चीज़ें दिख जाएंगी किस किस तरीके की आपकी फर्म है। वो आप इसमें पार्टनरशिप कर देता हूँ मैं अभी, पार्टनरशिप कर दीजिए। फिर आप ये देखिए, ये मेन है। अब आप merchant exporter बनना चाहते हैं, मैन्युफैक्चरर एक्सपोर्टर हैं, ऐसा मैं एक वीडियो पहले भी बना चुका हूँ कि merchant exporter क्या होता है। तो आप यहाँ पर वो चीज़ें देख सकते हैं कि यहाँ पे मेंशन करना होता है आपको कि आप मैन्युफैक्चरर कम एक्सपोर्टर हैं कि merchant exporter हैं। ये मैं अभी मन merchant exporter सेलेक्ट कर लेता हूँ। Then आपको अकाउंट नंबर डालना होगा, बैंक की डिटेल जो होती है बैंक की डिटेल डालनी होगी आपको, और अकाउंट होल्डर नेम डालना होगा। जाहिर सी बात है आपने अपनी कंपनी के ही नाम से अकाउंट खुलवाया होगा तो वो भर दीजिए उसमें। फिर आपका बैंक कौन सा है वो डाल दीजिए। फिर ब्रांच क्या है, IFSC code क्या है वो डाल दीजिए। ये सारी चीज़ें आप भर दीजिए। अब हम आते हैं एप्लीकेंट डिटेल पे। एप्लीकेंट डिटेल में आपको अपनी ही इंफॉर्मेशन भरनी है, जैसे नेम ऑफ एप्लीकेंट, आप ये अप्लाई कर रहे हैं तो आप अपना नाम भर दीजिए। फिर डेजिग्नेशन क्या है आपकी फर्म में वो आप भर दीजिए। ऑब्वियस सी बात है आप डायरेक्टर ही होंगे। फिर एप्लीकेंट एड्रेस भर दीजिए। फिर एप्लीकेंट मोबाइल नंबर डाल दीजिएगा उसमें। ये मोबाइल नंबर मैंने पहले से ही सारी चीज़ें भर रखी हैं। उसके बाद एप्लीकेंट ईमेल, जो ईमेल आप आई सिम देना चाहते हैं जो चेंज नहीं होगा कभी, वही दीजिएगा। और ये पैन नंबर डाल दीजिए, यहाँ से भी देख सकते हैं पैन नंबर आप अपना। फिर डेट ऑफ सबमिशन, जिस दिन आप अप्लाई कर रहे हैं उसी दिन की डेट डालिए, और जहाँ से अप्लाई कर रहे हैं मतलब जिस सिटी से अप्लाई कर रहे हैं वो आप भर दीजिए इसके अंदर और इसको सेव कर दीजिए। ये देखिए यहाँ पर सेव हो गया है। अब सेकंड पेज पे, सेकंड पेज आपका जो मेनली होगा वो फर्म से रिलेटेड होगा। इसमें आपको फर्म सर्टिफिकेट उठा लेना और उसमें जो भी डिटेल दी हुई हो वो सारी चीज़ें भर देनी है। ये देखिए मैं जिस तरीके से भर रहा हूँ आप भी उसी तरीके से भर दीजिए। स्टेट और बाकी जो चीज़ें दी हुई हैं आपकी स्क्रीन पे जो दिख रही हैं, एड्रेस डाल दीजिए, सिटी डाल दीजिए, डिस्ट्रिक्ट डाल दीजिए और उस एरिया का पिन कोड जहाँ से आपने फर्म रजिस्टर्ड कराई है उस एरिया का पिन कोड जो भी हो उसको डाल करके इसको ऐड कर दीजिए। अब हम आ जाते हैं थर्ड स्टेप पर। यहाँ पर आपको नॉमिनल सी चीज़ें भरनी है, नाम भरना है, पैन भरना है, नेम ऑफ पैन मतलब पैन कार्ड पे जो भी नाम हो वो भर दीजिए। फिर आपका रियल डेट ऑफ बर्थ जो कुछ भी हो वो आप डाल दीजिए।
फिर फादर नेम इसमें आप अपना भर दीजिए, जो भी आपके पिताजी का नाम हो। फिर इसमें दोबारा से एड्रेस भर दीजिए। फिर इसमें आप दूसरा एड्रेस हो तो ठीक है, अदरवाइज़ कोई दिक्कत नहीं है। फिर आप अपना सिटी भर दीजिए इसके अंदर। फिर आप स्टेट भर दीजिए, जो भी आपका स्टेट लगता हो, जहाँ से भी आप बिलोंग करते हो वो आप भर दीजिए। फिर आप अपना जो एरिया का जो भी पिन कोड होता हो वो पिन कोड डाल दीजिए। ये पिन कोड ये पिन कोड भर दीजिए। फिर आप अपना रजिस्टर्ड मोबाइल नंबर, जो भी आप आईसी में अपना मोबाइल नंबर देना चाहते हो वो भर दीजिए। फिर आपको इसमें एक स्पेशल चीज़ आधार कार्ड भरना होगा, फिर आप इसको ऐड कर दीजिए। ये दोस्तों ऐड हो गया। अब चलते हैं फोर्थ पेज पे, अपलोड डॉक्यूमेंट। इसमें दोस्तों आपको करना क्या है, ये मैं खोल के दिखाता हूँ आपको। इसमें आपको एड्रेस प्रूफ और बैंक सर्टिफिकेट, ये वही बैंक सर्टिफिकेट है जो आपको बैंक से दिया जाता है, मतलब उसमें कुछ डिटेल लिखी होती है। मैं अभी आपको इसकी एक फ़ोटो दिखा देता हूँ बैंक सर्टिफिकेट कैसा होता है और वो बैंक सर्टिफिकेट किस फाइल में है, पीडीएफ फाइल में है या किस फाइल में है। और ये पाँच एम बी से कम होना चाहिए। आपकी जो भी फाइल जहाँ पर भी हो उसको सेलेक्ट कर लीजिए। सेलेक्ट करके आप इसको अपलोड कर दीजिए और ये अपलोड हो जाएगा। फिर जी ये मैंने सेलेक्ट कर लिया, अब मैं इसको अपलोड कर देता हूँ। और पाँच एम बी से कम होनी चाहिए फ़ाइल आपकी। ये अपलोड हो गई, देखिए ऊपर लिख के आ रहा file has been upload successfully. ये आपका फोर्थ स्टेप कंप्लीट हो गया। दोस्तों ये है वो सर्टिफिकेट जो बैंक द्वारा आपको प्राप्त होता है। इसमें बस छोटी सी जानकारी लिखी होती है कि आप इस कंपनी के हैं, इस कंपनी का अकाउंट हमारे बैंक में खुला हुआ है और ये अकाउंट नंबर है। ये डिटेल आप देख सकते हैं जो इस पे दिख रही है आपको। ये आप बैंक में जाएंगे, बैंक आपको ईज़िली ये प्रोवाइड करा देगा और यही आईसी अप्लाई करते समय आपको सबमिट करना होता है। अब हम आ जाते हैं दोस्तों अगले स्टेप पे। इस स्टेप में आप देख रहे हैं आपके सामने जो आपको दिख रहा है कि पेमेंट मेथड है ये। इस मेथड में सारी चीज़ें ऑटोमेटिकली ये फिल कर लेता है और इसमें देखिए पाँच सौ रुपये है, बस आपको सबमिट पे क्लिक कर देना है। सबमिट पे आप क्लिक करेंगे, पेमेंट कंफर्मेशन स्क्रीन मांगेगा, वो भी सारी चीज़ें सही हैं। पेमेंट कंफर्मेशन के बाद आपको प्रोसीड पे क्लिक कर देना है। प्रोसीड पे क्लिक करने के बाद आपका ये पेमेंट का ऑप्शन खुल जाएगा। इसमें आप अपना कार्ड नंबर वगैरह सारी चीज़ें डाल करके पाँच सौ रुपये की पेमेंट कर दीजिए।
ये वेरीफाई का ऑप्शन है, इस पर वेरीफाई आप कर दीजिए, इस पर सेलेक्ट करके ये वेरीफाई कर दीजिए। ये आपकी पेमेंट वेरीफाई हो गई। योर वेरिफिकेशन इज़ अनसक्सेसफुल, क्योंकि मैंने पेमेंट नहीं की इसलिए अनसक्सेसफुल दिखा रहा है। जब आप पेमेंट करेंगे तब आपको दिखाएगा। अब हम चलते हैं प्रिंट एंड एप्लीकेशन पे, प्रीव्यू एंड प्रिंट एप्लीकेशन पर। दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हैं आपने क्या-क्या चीज़ें भरी हैं और जो भी फॉर्म में पीछे से अभी तक की आपने चीज़ें भरी हैं, पैन डिटेल, तरह-तरह की जो भी इंफॉर्मेशन आपने दी है आईसी अप्लाई करने के लिए, उसमें अगर आपको कोई चेंजेस करने हैं तो आप उसको एडिट कर सकते हैं। और इसके बाद इसको प्रिंट कर लीजिए कॉपी, अच्छा ही रहेगा आपके लिए। फिर इसको पूरी डिटेल देखने के बाद आप सबमिट कर दीजिए। ये दोस्तों इसलिए दिखा रहा है क्योंकि मैंने पेमेंट नहीं की थी, इस वजह से ये दिखा रहा है, लेकिन जब आप पेमेंट करेंगे तब आपको ये दिखाई देगा। तो आई होप दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया होगा और मैंने पूरी जानकारी देने की कोशिश की है। शायद ही कोई चीज़ छूट गई हो तो उसके लिए I am sorry. दोस्तों वीडियो पसंद आया हो तो चैनल को सब्सक्राइब और लाइक कर दीजिए। Thank you.